नमस्कार दोस्तों, Tandurust Jeevan यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, प्रेगनेंसी के दौरान हार्मोनल और शारीरिक बदलावों के कारण गर्भवती महिला के हाथों और पैरों में सूजन आ जाती है। इसके अलावा टखनों, अंगुलियों, चेहरे और शरीर के बहुत से अंगों में भी सूजन आ जाती है। तो आज बात करेंगे सूजन आने के कारणों और गर्भवती महिला ऐसे में कैसे राहत पा सकती है और कौन सी स्थिति में उसे डॉक्टर के पास ज़रूर जाना चाहिए। दोस्तों, कंप्लीट जानकारी के लिए वीडियो पूरी देखें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। दोस्तों, गर्भावस्था की पहली तिमाही में स्तनों में हल्की सूजन हो सकती है, तो दूसरी और तीसरी तिमाही के दौरान शरीर के विभिन्न हिस्सों जैसे कि हाथों, पैरों, अंगुलियों, टखनों व चेहरे में सूजन हो जाती है। दोस्तों, प्रेगनेंसी के दौरान शरीर में पानी की मात्रा बढ़ जाती है, जिससे कि बॉडी के विभिन्न हिस्सों में सूजन आ सकती है। इसके अलावा हार्मोनल बदलावों, गर्भाशय के बढ़ने, यूरिन में प्रोटीन की मात्रा बढ़ने और ब्लड प्रेशर बढ़ने यानी कि प्री एक्लेम्पसिया के कारण भी सूजन आ सकती है। इसके अलावा लंबे समय तक एक ही जगह खड़े रहने, पैरों पर ज़्यादा जोर पड़ने, किडनी या फिर लीवर से जुड़ी समस्या के कारण भी सूजन आ सकती है। दोस्तों, अब बात करेंगे कि ऐसे में आपको किन बातों का ध्यान रखना है और सूजन से राहत पाने के लिए आप क्या कर सकती हैं। लगातार एक ही जगह पर खड़ी ना रहें। दोस्तों, प्रेगनेंसी के दौरान एक ही जगह पर ज़्यादा देर तक खड़ी रहने से पैरों में सूजन आ सकती है, इसलिए आप एक ही जगह पर ज़्यादा देर तक खड़ी ना रहें। दोस्तों, वैसे भी प्रेगनेंसी की तीसरी तिमाही में ज़्यादा देर तक खड़े रहने से पैरों की नसों पर पानी जमा होने लगता है और सूजन की समस्या बढ़ती है। इसलिए चाहे आप रसोई में खड़ी होकर खाना बना रही हो, बर्तन धो रही हो या फिर कोई भी अन्य कामकाज कर रही हो, ऐसे में आप लगातार ज़्यादा लंबे समय तक खड़ी ना रहें, बीच-बीच में बैठ जाएं या फिर थोड़ा चले फिरें। इससे पैरों में नीचे की तरफ खून इकट्ठा होने से बचाव होगा और पैरों में सूजन नहीं होगी। नमक वाले गुनगुने पानी में डाले पैर। दोस्तों, अगर आपके पैरों में ज़्यादा सूजन है तो ऐसे में राहत के लिए आपको गुनगुने पानी में थोड़ा सा नमक डालना है और फिर उसमें अपने पैरों को डुबोना है। कुछ देर के लिए आप गुनगुने पानी में अपने पैर डुबो कर रखें। ऐसा करने से आपको पैरों की सूजन से आराम मिलेगा। हमेशा बाईं करवट में सोएं। दोस्तों, प्रेग्नेंट महिलाओं को हमेशा बाईं ओर सोना चाहिए, क्योंकि लेफ्ट साइड में सोने से गर्भाशय, दिल और लीवर सहित पूरी बॉडी में ब्लड का फ्लो सही बना रहता है और ऐसे में बॉडी में सूजन आने की आशंका कम रहती है।
मालिश करें। दोस्तों, अगर शरीर के किसी भी हिस्से में सूजन है या फिर अगर आपके पैरों में सूजन है तो ऐसे में गुनगुने तेल से मालिश करें। मालिश के दौरान नीचे से ऊपर की तरफ घुटनों तक जाएं। मालिश करने से ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा और सूजन से राहत मिलेगी। पैरों में सूजन होने पर गर्म पानी की सिकाई करने से भी आराम मिलेगा। बैठते समय पैरों के नीचे कुछ रखें। दोस्तों, जब भी आप किसी कुर्सी या सोफे पर बैठें तो आपको अपने पैरों को नीचे झुलाना नहीं है। ऐसे में आपको अपने पैरों के नीचे कुछ रख लेना है, जैसे कि लकड़ी की फट्टी, पीढ़ी या फिर कोई स्टूल आदि, ताकि आपके पैर रिलैक्स हो सकें। और बैठने के दौरान अपनी टांगों या टखनों को एक के ऊपर एक ना रखें। बीच-बीच में अपनी टांगें सीधी करें और ज़्यादा देर तक एक ही जगह पर बैठी ना रहें। समय-समय पर आप अपनी पोजीशन भी बदलती रहें। नमक का सेवन कम करें। दोस्तों, प्रेगनेंसी के दौरान सूजन होने का एक कारण शरीर में सोडियम की मात्रा का अधिक होना भी है, इसलिए प्रेगनेंसी के दौरान सोडियम का लेवल कंट्रोल करना भी ज़रूरी है। अगर आप भोजन में ज़्यादा मात्रा में नमक का प्रयोग करती हैं तो यह गलत है। अगर आपके पैरों में सूजन है तो ऐसे में आपको अपने भोजन में नमक का सेवन कम करना है। आरामदायक जूते पहनें। दोस्तों, टाइट जूते पैरों में ब्लड के फ्लो को प्रभावित कर सकते हैं, जिससे पैरों में सूजन आने की संभावना बढ़ सकती है। इसलिए आरामदायक और हवादार जूते पहनें ताकि चलने फिरने में आपको कोई मुश्किल ना हो। हेल्दी डाइट लें। दोस्तों, प्रेगनेंसी के दौरान हेल्दी डाइट यानी कि पौष्टिक भोजन करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि पौष्टिक भोजन आपकी सेहत के साथ-साथ सूजन जैसी दिक्कत की आशंका को कम कर देता है। खून की कमी से बचने के लिए आयरन युक्त भोजन करें, जैसे कि आप अपने भोजन में पालक, सेब, केला, बादाम व संतरा आदि शामिल करें और कैल्शियम के लिए आप दूध ज़रूर पिएं। बॉडी को रखें हाइड्रेट। दोस्तों, अपने शरीर को सूजन से बचाने के लिए जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं ताकि आपका शरीर हाइड्रेट बना रहे, क्योंकि एक हाइड्रेट शरीर सूजन की अवस्था को ठीक करने का काम करता है। चाय या कॉफ़ी पीने से बचें। दोस्तों, कैफीन युक्त पदार्थों जैसे कि चाय, कॉफ़ी शरीर को डिहाइड्रेट करने का काम करते हैं, जिससे कि शरीर का सूजा हुआ हिस्सा और प्रभावित हो सकता है। इसलिए ऐसे में चाय, कॉफ़ी का सेवन ना करें। ढीले ढाले कपड़े पहनें। दोस्तों, अगर आपकी बॉडी में सूजन है तो ऐसे में आरामदायक और ढीले ढाले कपड़े पहनें, क्योंकि ऐसे में टाइट कपड़े पहनना तकलीफदायक हो सकता है।
एक्सरसाइज व सैर करें। दोस्तों, एक्सरसाइज, योग व सैर करने से आप सूजन को नियंत्रण में रख सकती हैं। ऐसे में रोज़ाना भोजन करने के बाद थोड़ी देर सुबह और शाम को सैर ज़रूर करें और कुछ देर के लिए ज़रूर टहलें। दोस्तों, पैरों की सूजन कम करने के लिए आप सीधी लेट जाएं, अपने पैरों को सामने की ओर सीधा करें और पैरों के पंजों को धीरे-धीरे आगे पीछे करें। दोस्तों, हालांकि शुरुआत में ऐसा करने से दर्द होगा, लेकिन इससे धीरे-धीरे पैरों के दर्द से आपको आराम मिलेगा। दोस्तों, टखनों की सूजन कम करने के लिए पैरों की एक्सरसाइज करें। ऐसे में आप अपने पैरों को ऊपर और नीचे की तरफ करें और फिर इसे गोल-गोल घुमाएं। दोस्तों, वैसे तो हार्मोनल और शारीरिक बदलावों के कारण प्रेगनेंसी के दौरान शरीर के विभिन्न हिस्सों में सूजन आना नॉर्मल है, लेकिन अगर आपको प्री एक्लेम्पसिया के कारण सूजन हो रही है तो आपको अपनी डॉक्टर से ज़रूर मिलना चाहिए। दोस्तों, जिन महिलाओं का ब्लड प्रेशर हाई रहता है उन्हें प्री एक्लेम्पसिया होने की ज़्यादा संभावना होती है। दोस्तों, अगर आपको सूजन के साथ-साथ लगातार सिर दर्द रहे, धुंधला दिखाई दे, पेट के ऊपरी हिस्से में बहुत ज़्यादा दर्द हो, चेहरे पर बहुत ज़्यादा सूजन आ जाए, आंखों के चारों ओर सूजन आ जाए, सांस लेने में बहुत मुश्किल हो, पैरों और टखनों पर बहुत ज़्यादा या फिर अचानक सूजन आ जाए, तो यह प्री एक्लेम्पसिया के लक्षण हो सकते हैं। ऐसे में आपको अपनी डॉक्टर से ज़रूर मिलना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।